हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं SP BAKSHI का Synonyms-Antonyms Part-59। और जो इस सीरीज़ के पांच पार्ट हैं, आखिरी पार्ट उसको मैं आज अपलोड करने वाला हूं। पूरा सीरीज़ को कंप्लीट करवा दूंगा आज। और जैसे ही ये कंप्लीट होता है उसके बाद मैं स्टार्ट करूंगा वन वर्ड और ईडियम्स, है ना। और ये दोनों का सीरीज़ अगर कंप्लीट हो गया एक बार तो उसके बाद मैं फ्रेजल वर्ब स्टार्ट करूँगा। फ्रेजल वर्ब चार पाँच दिन में कंप्लीट हो जाएगा। और अभी मैं इसलिए जल्दबाजी कर रहा हूँ कंप्लीट करवाने का, क्योंकि बाद में मुझे वक्त मिलेगा कि नहीं कोई गारंटी नहीं है इसकी। और अभी है आपका कोरोना का लीव, है ना, कोरोना लीव चल रहा है, तो कोरोना लीव के वजह से मैं काफ़ी फुर्सत में बैठा हूँ, है ना। तो इस फुर्सत के पल में मैं सोचता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाऊँ और आपका पूरा का पूरा वोकैब कंप्लीट करवा दूँ इस बुक से, है ना। और इस बुक से जब पूरा एक बार कंप्लीट हो जाता है आपका वोकैब, उसके बाद मैं अपने बुक से करवाऊँगा। मतलब मैं जो बुक लिख रहा हूँ अभी फ़िलहाल, कुछ दिन में कंप्लीट हो जाएगा बुक। और पब्लिशन पब्लिशन का उसका जो है कब पब्लिश करवाऊँगा ये तो बाद की बात है, लेकिन वो मेरे सारे कलेक्टेड नोट्स हैं और उससे मैं वोकैब करवाऊँगा। उससे भी अगर आपका वोकैब कंप्लीट हो जाता है तो क्या करूँगा कि आपका जो ग्रामर का पोर्शन है वो कंप्लीट करवा दूँगा। ग्रामर का पोर्शन कैसे चलेगा, तो प्रैक्टिस सेट से चलेगा, है ना। तो चैप्टर वाइज प्रैक्टिस सेट होगा। चैप्टर वाइज में प्रत्येक चैप्टर में फिफ्टी आपके एरर डिटेक्शन से आपके कंप्लीट करवाए जाएंगे ग्रामर का पोर्शन। और एक बार ग्रामर चैप्टर वाइज कंप्लीट होने के बाद मिसलेनियस का प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करूंगा, ठीक है। और जैसे जैसे आप लोगों का डिमांड रहेगा वैसे वैसे मैं आगे करते जाऊंगा। तो चलिए देखिए क्या है आज का फर्स्ट वर्ड। फर्स्ट वर्ड है वोलाटाइल। तो वोलाटाइल है, वोलाटाइल का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब होता है, आप तो वोलाटाइल मटेरियल के बारे में सुने होंगे, है ना। जैसे कैम्फर होता है, कैम्फर का मतलब क्या है, तो इसका मतलब कपूर होता है, है ना, जो पूजा स्थल में जलाया जाता है कपूर को। वो क्या होता है, वो विदाउट लिक्विड में चेंज हुए डायरेक्ट किस में कन्वर्ट हो जाता है, गैस फॉर्म में, है ना। मतलब सॉलिड से डायरेक्ट गैस में, तो बीच का स्टेट आता ही नहीं है। तो इसको क्या बोलेंगे, वोलाटाइल। वोलाटाइल का मतलब होगा आपका अस्थिर, है ना, और फिर वाष्पशील, और फिर इसको बोल सकते हैं चंचल, है ना, बिल्कुल ही परिवर्तनशील को बोलेंगे वोलाटाइल। फिर इसका सिनोनिम है लाइट। तो लाइट का मतलब हल्का होता है, एक तो प्रकाश होता है और दूसरा हल्का मीनिंग होता है इसका, तो हल्का होता है। और वोलाटाइल मटेरियल जितने होते हैं बहुत ही हल्के होते हैं और वो तुरंत वाष्पशील होते हैं, तो उसी सेंस में लाइट दे रखा है इसका सिनोनिम। फिर है चेंजिंग। चेंजिंग का मतलब भी होता है परिवर्तनशील, अस्थिर, है ना। फिर है ट्रांजिएंट। ट्रांजिएंट का मतलब भी क्षणिक होता है, परिवर्तनशील होता है। फिर है टेम्पोरल। टेम्पोरल मतलब होता है लौकिक, लौकिक या सांसारिक चीज़ों को बोलते हैं आपको टेम्पोरल। तो इसका फिर चेंजिंग के सेंस में कैसे है टेम्पोरल, और लौकिक कैसे आ गया इसका सिनोनिम। तो ये जो सांसारिक चीज़ें हैं, लौकिक चीज़ें हैं, वो क्या हैं, परिवर्तनशील हैं, काफ़ी परिवर्तनशील हैं। और सुने होंगे आप कि आ, प्रकृति का नियम क्या है, परिवर्तित परिवर्तित होते रहना, है ना। तो उसी सेंस में टेम्पोरल का दे रखा है। लौकिक का मीनिंग अस्थायी के सेंस में, अस्थायी के सेंस में, है ना। फिर इसका एंटोनिम है हेवी, तो लाइट दे रखा है तो उसका उल्टा हो गया हेवी, हेवी मतलब भारी। फिर है पोंडरस, पोंडरस का मतलब होता है चिंतित करते रहना, और दूसरा चीज़ होता है भारी भरकम, इसका मतलब भारी भरकम भी होता है। फिर है परपेचुअल, परपेचुअल का मतलब होता है लगातार, है ना, निरंतर। फिर स्टेबल, स्टेबल का मतलब अस्थाई। फिर विजिलेंट, विजिलेंट का क्या मतलब है, तो विजिलेंट का मतलब होता है आपका सतर्क, सजग रहना, है ना। फिर सिनोनिम है कॉशस, कॉशस का मतलब भी आपका सतर्क होता है। अलर्ट का मतलब भी सतर्क, वेरी का मतलब भी सजग या सतर्क। फिर सरकमस्पेक्ट, सरकमस्पेक्ट का मतलब अपने आजू बाजू में क्या घटनाएं घट रही हैं उसके बारे में काफ़ी जानकारी रखने वाले को सर, सरकमस्पेक्ट कहते हैं, सतर्क बोलते हैं, सजग बोलते हैं, ठीक है। फिर इसका एंटोनिम है केयरलेस, केयरलेस मतलब जानते ही आप लोग, लापरवाह। फिर है नेग्लिजेंट, इसका मतलब भी लापरवाह। इनअटेंटिव का मतलब भी लापरवाह। और कैजुअल, कैजुअल का मतलब भी बेपरवाह, लापरवाह होता है। फिर इसका है विशियस, विशियस का मतलब होता है अनैतिक, है ना, अनैतिक और फिर भ्रष्ट व्यक्तियों को भी बोलते हैं विशियस, है ना। तो भ्रष्ट, अप्रिय, अपमानित, ये सब इसका क्या होगा, सिनोनिम होगा। भ्रष्ट और विशियस का इसका मीनिंग हो गया। फिर इसका सिनोनिम दे रखा है करप्ट, करप्ट का मतलब भ्रष्ट हो गया। फिर इसका है ऑब्नॉक्सियस, ऑब्नॉक्सियस का मतलब होता है अप्रिय, है ना, घृणित, घृणित चीज़ों को ऑब्नॉक्सियस बोलते हैं। फिर डिग्रेडेड, डिग्रेडेड का मतलब होता है अपमानित या फिर तुच्छ, गिरा हुआ चीज़, घटिया चीज़ को बोलते हैं डिग्रेडेड। फिर है डीमोरलाइज्ड, तो डीमोरलाइज्ड का मतलब भी हतोत्साहित होता है। फिर इसका एंटोनिम है नोबल, नोबल का मतलब महान होता है, जानते हैं आप। फिर आ, महान बोल सकते हैं। और फिर कुलीन वंश के लोग जो होते हैं काफ़ी सभ्य किस्म के लोग होते हैं, वैसे लोगों को भी नोबल बोला जाता है। और फिर उत्कृष्ट के सेंस में, शानदार की चीज़ में भी नोबल होता है। फिर वर्चुअस, वर्चुअस का मतलब भी सदाचारी होता है, धार्मिक होता है। फिर इनोसेंट, इनोसेंट का मतलब होता है आपका निर्दोष। और इस वर्ड को आप बुक में देखेंगे तो कुछ अंडर फाइल्ड करके कुछ लिखा हुआ है ना, जो वर्ड गलत है उसको आप काट करके इसके जगह पर अनडिफाइल्ड कर लें। अनडिफाइल्ड का क्या मतलब होता है, देखिए इसमें वर्ड है डिफाइल, तो डिफाइल का मतलब है दूषित कर देना, किसी चीज़ को दूषित कर देना, है ना, वो डिफाइल कहलाता है। और इसका जो अनडिफाइल्ड है, अनडिफाइल्ड का मतलब होगा अदूषित चीज़, जो शुद्ध चीज़ है, है ना, तो अनडिफाइल्ड का मतलब हो गया शुद्ध चीज़। फिर है नेक्स्ट वर्ड वाइब्रेट, वाइब्रेट का क्या मतलब है, तो वाइब्रेट का मतलब होता है कांपना, है ना, कांपना या फिर हिलना, हिलना डुलना या फिर हिचकिचाने के सेंस में भी वाइब्रेट बोलेंगे।
फिर इसका सिनोनिम है स्विंग। स्विंग का मतलब भी होता है हिलना डुलना। फिर ऑसिलेट, ऑसिलेट का मतलब भी होता है हिलना डुलना, कांपना या फिर हिचकिचाना। फिर है फ्लक्चुएट, फ्लक्चुएट का मतलब भी बदलते रहना और फिर घटते बढ़ते रहना। फिर अंडुलेट, अंडुलेट का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है हिलोरें लेना, लहराना, तरंगें उठना, तो अंडुलेट कहलाता है। फिर इसका एंटोनिम है सीज, सीज का मतलब होता है रुका हुआ। फिर पॉज, पॉज का मतलब भी रोकना। फिर रेस्ट, रेस्ट का मतलब भी विराम, और डिसकंटिन्यू इसका मतलब भी आपका रुक जाना होता है। फिर नेक्स्ट वर्ड वेनम, वेनम का मतलब होता है जहर, विष, है ना, तो जहर के सेंस में आता है। और इसका दूसरा सेंस में आता है नाराज़गी, और फिर घृणा के सेंस में, द्वेष के सेंस में भी वेनम कहलाता है। फिर इसका सिनोनिम है पॉइजन, तो पॉइजन तो जहर ही हो गया आपका। रिसेंटमेंट, रिसेंटमेंट का मतलब ही नाराज़गी, जो अभी बता दिए कि वेनम का दूसरा मीनिंग होता है विद्वेष, है ना, द्वेष या फिर विद्वेष बोलें या फिर डाह बोलें या फिर जलन बोलें किसी से, है ना, जलसी। तो रिसेंटमेंट के सेंस में आ गया आपका ये नाराज़गी और विद्वेष के सेंस में वेनम का सिनोनिम। फिर है मैलेवोलेंस, मैलेवोलेंस का मतलब होता है द्वेष या फिर डाह। फिर रैंकूर है, रैंकूर का मतलब विद्वेष होता है, अति द्वेष होता है, बहुत ज़्यादा किसी से जलने वाले व्यक्ति को रैंकूर कहेंगे। फिर इसका एंटोनिम है एंटीडोट, एंटीडोट का मतलब होता है विष को काटने की दवा, है ना। जो मान लिया जाए किसी को सांप काट जाए, जहरीला सांप, तो उसकी जो दवा होती है उसको बोलते हैं एंटीडोट, विष को काटने वाली औषधि या दवा, है ना। फिर रिमेडी, रिमेडी का मतलब उपचार होता है। फिर बेनेवोलेंट, बेनेवोलेंट का मतलब होता है शुभ चिंतक। फिर सिंपैथेटिक, सिंपैथेटिक का मतलब सहानुभूतिशील होता है। सिंपैथी मतलब, सिंपैथी मतलब सहानुभूति और सिंपैथेटिक मतलब सहानुभूतिशील, है ना, सहानुभूति रखने वाला। नेक्स्ट वर्ड है आपका वेनरेबल। तो वेनरेबल का मतलब होता है आपका सम्मान योग्य व्यक्ति, है ना, सम्मान मतलब पूजनीय व्यक्ति, है ना, तो वेनरेबल कहलाते हैं वे लोग। फिर इसका सिनोनिम है एस्टीम्ड, एस्टीम्ड का मतलब ही माननीय होता है, सम्माननीय होता है। ऑनर्ड, ऑनर्ड का मतलब ही सम्मानित व्यक्ति होता है। फिर रेस्पेक्टेबल, रेस्पेक्टेबल मतलब सम्मान देने योग्य व्यक्ति। फिर वर्दी, वर्दी मतलब भी योग्य होता है, योग्य व्यक्ति होता है। फिर अनवर्दी, इसका एंटोनिम दे रखा है वर्दी का, है ना, तो इस अनवर्दी का मतलब हो गया नालायक लोग, है ना। फिर इमैच्योर, इमैच्योर का मतलब अपरिपक्व। डिग्रेड, डिग्रेड का मतलब भी किसी को नीचा दिखाना। और डीजनरेट, डीजनरेट का मतलब भी हीन होता है, पतित आदमी को भी बोलते हैं डीजनरेट, है ना, गिरा हुआ लोगों को। फिर है वैनिटी, वैनिटी का मतलब होता है घमंड या फिर अक्कड़, है ना, अक्कड़ लोग जो अक्कड़ रखते हैं ज़्यादा। फिर इसका सिनोनिम है कंसीट, कंसीट का मतलब भी अक्कड़ होता है, घमंड होता है। और प्रिटेंशन, प्रिटेंशन का एक तो मतलब आप जानते होंगे बहाना होता है, मतलब जो लोग बहाना बनाते हैं ना, और दूसरा मीनिंग होता है इसका घमंड या फिर अक्खड़ बोल सकते हैं। फिर इमोडेस्टी, इमोडेस्टी का मतलब बेशर्मी बोल सकते हैं, अशिष्टता बोल सकते हैं, अशिष्टता जिसके पास शिष्ट नाम का कोई चीज़ नहीं हो, बिल्कुल शर्म नाम का चीज़ नहीं हो, वैसे लोगों को इमोडेस्टी बोलते हैं। प्राइड है, प्राइड का मतलब भी अहंकार या फिर घमंड होता है।
फिर इसका एंटोनिम है मॉडेस्टी। मॉडेस्टी का मतलब ही आपका विनम्रता होता है। ह्यूमिलिटी, ह्यूमिलिटी का मतलब ही विनम्रता। मीक, मीक का मतलब ही विनम्रता, है ना। और फिर अहंकार रहित व्यक्ति को बोलते हैं मीक। फिर बैशफुल, बैशफुल का मतलब लज्जालु, नम्र, विनम्र होता है। फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका वेलर, है ना। तो वेलर का क्या मतलब होता है? तो वेलर का मतलब होता है वीरता, बहादुरी, दिलेरी, है ना। फिर इसका सिनोनिम है ब्रेवरी। ब्रेवरी का मतलब होता है बहादुरी। प्रावेश, प्रावेश का मतलब होता है दिलेर, वीरता। फिर है हीरोइज्म, हीरोइज्म का मतलब ही वीरता होता है। फिर है शिवैलरी, शिवैलरी का मतलब सूरवीरता, देशभक्ति दोनों होता है। फिर इसका एंटोनिम है फियर, फियर का मतलब डर होता है। फिर है कावर्डाइस, कावर्डाइस का मतलब कायरता होता है। फिर है अनमैनलीनेस, अनमैनलीनेस का मतलब डरपोक होता है, जिसमें मैनलीनेस नहीं हो, जिसमें मर्दानगी ना हो, तो वैसे लोगों को अनमैनलीनेस बोलेंगे, डरपोक बोलेंगे। और इस बुक में जो है ये तीन ही एंटोनिम इसका दे रखा है, चौथा नहीं दे रखा है, क्योंकि इसका जो रिदम है इस बुक का सिनोनिम एंटोनिम का वो चार सिनोनिम चार एंटोनिम का है, लेकिन इसमें मात्र तीन दिया है। तो मैं एक अपने तरफ से जोड़ दिया हूँ इस वाले वर्ड को, इसको ज़रा पढ़ें तो ये है पोल्ट्रोनरी। तो पोल्ट्रोनरी एक वर्ड है जो वेलर का क्या है, एंटोनिम है। तो पोल्ट्रोनरी का क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब ही कावर्डाइस होता है या फिर कायरता होता है, है ना, डरपोक या फिर कायरता। तो पोल्ट्रोनरी को आप याद रखें, ये मैं अपने से ऐड किया हूँ रिदम को बनाए रखने के लिए, है ना। फिर इसका है वैलिड। वैलिड का मतलब होता है जायज़ या फिर मान्य, है ना, जो चीज़ मान्य हो, जो चीज़ जायज़ हो, वैसे चीज़ों को बोलते हैं वैलिड। फिर इसका सिनोनिम दे रखा है साउंड। तो साउंड का मतलब होता है मजबूती या फिर स्वस्थ। एक तो आवाज़ होता है इसका मतलब, लेकिन दूसरा मीनिंग होता है कि मजबूत चीज़ों को बोलते हैं साउंड और फिर स्वस्थ चीज़ों को बोलते हैं साउंड। जैसे बोलते हैं ना कि आपके बॉडी बहुत साउंड है, साउंड बॉडी है आपके, तो इसका मतलब स्वस्थ है, है ना, मजबूती है, मजबूती है उसमें। फिर ऑथेंटिक, ऑथेंटिक का मतलब असली होता है, जेन्युइन का मतलब सच्चा होता है, रिलायबल का मतलब विश्वसनीय होता है। फिर इसका एंटोनिम है फॉलेसियस। फॉलेसियस का मतलब मिथ्या होता है, है ना, मिथ्या। फिर है डिसेप्टिव, डिसेप्टिव का मतलब धूर्त होता है। डुबियस, डुबियस का मतलब संदेहास्पद होता है, मतलब जिसको डाउट के नज़र से देखा जा सके वैसे चीज़ों को डुबियस बोलते हैं, संदेह से भरा। फिर अनसर्टेन, अनसर्टेन का मतलब अनिश्चित होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट वर्ड है आपका वैलिएंट। तो वैलिएंट जो है, तो वैलिएंट का मतलब होता है बहादुर या फिर वीर। फिर इसका सिनोनिम है ब्रेव, ब्रेव का मतलब बहादुर होता है। गैलेंट का मतलब वीर होता है। करेजियस का मतलब ऐसे व्यक्ति जिसके पास करेज हो, हिम्मत हो, तो निडर होता है इसका मतलब, या फिर हिम्मत वाला होता है। फिर शिवैलरस, तो शिवैलरस का मतलब होता है शौर्यवान, राजपुताना जिसको बोलते हैं ना, जिसमें राजपुताना हो, बिल्कुल निडर हो, देशभक्त जिसमें कूट कूट कर भरा हो, तो ऐसे लोगों को शिवैलरस बोलते हैं। फिर इसका एंटोनिम है फियरफुल। फियरफुल का मतलब होता है भयभीत, अफ्रेड का मतलब डर होता है, कावर्ड का मतलब डरपोक होता है, कायर होता है। और डस्टार्डली, तो डस्टार्डली का मतलब ये वर्ड अच्छा वर्ड है, ये थोड़ा सा आया हुआ वर्ड है। तो डस्टार्डली का मतलब होता है कायर, है ना, डरपोक।
फिर है वैग्रेंट। वैग्रेंट का होता है मतलब खाना बदोश। खाना बदोश मतलब जानते हैं, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो एक जगह पर नहीं ठहरते, उसका एक जगह कहीं घर नहीं होता, वो इधर से उधर भटकते रहते हैं, तो ऐसे लोगों को खाना बदोश कहते हैं, आवारा कहते हैं, घुमक्कड़ लोग बोलते हैं ना। फिर इसका सिनोनिम है इडल। तो इडल का मतलब आलसी होता है, तो ऐसे आलसी व्यक्ति आवारा ही होते हैं अक्सर, है ना, बिल्कुल ही बैठे बैठे अपना वक्त गंवा देते हैं, तो ऐसे लोगों को इडल बोलते हैं। आप लोग को बिल्कुल इडल नहीं होना है। फिर है रोमिंग। रोमिंग का मतलब होता है घूमने वाला व्यक्ति इधर उधर, है ना, आवारा व्यक्ति। फिर है वांडरर। वांडर का मतलब वांडर है ना, ये डब्लू ओ वाला वंडर नहीं है, ये वांडर, वांडरर से है ना बना है, वांडर से बना है वांडरर। तो वांडरर का मतलब आवारा होता है, घूमने वाला। फिर है रोविंग। तो रोविंग का मतलब घुमक्कड़ व्यक्ति होता है। फिर इसका एंटोनिम है स्टेडी। स्टेडी का मतलब अडिग होता है, है ना, स्थिर, संतुलित चीज़ों को स्टेडी बोलते हैं। फिर सेटल्ड। सेटल्ड मतलब स्थिर लोग जो एक जगह कहीं सेटल्ड होते हैं। फिर स्टेशनरी। स्टेशनरी का मतलब स्थिर होता है, है ना, इसका मतलब स्थिर होता है। फिर स्टेबल। स्टेबल का मतलब आपका स्थिर या फिर अस्थाई, है ना, ये सारा होता है मीनिंग। तो आज हम लोग सबका मीनिंग देख लिए इस पार्ट का, है ना। तो अब क्या करेंगे, अब हम लोग रिकैप करेंगे सारे वर्ड्स को बिना मीनिंग का। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट वर्ड क्या है। फर्स्ट है वोलाटाइल। वोलाटाइल का सिनोनिम है light, changing, transient, temporal. Volatile का एंटोनिम है हेवी, पोंडरस, परपेचुअल, स्टेबल। फिर है विजिलेंट। विजिलेंट का सिनोनिम है कॉशस, अलर्ट, वेरी, सर्कमस्पेक्ट। फिर विजिलेंट का एंटोनिम है careless, negligent, inattentive, casual. Next क्या है आपका विशियस। तो विशियस का सिनोनिम क्या है, तो विशियस का सिनोनिम है करप्ट, ऑब्नॉक्सियस, डिग्रेडेड, डिमोरलाइज्ड। फिर विशियस का antonym noble, virtuous, innocent, undefiled. फिर वाइब्रेट। वाइब्रेट का सिनोनिम है स्विंग, ऑसिलेट, फ्लक्चुएट, अनडुलेट। फिर वाइब्रेट का एंटोनिम है सीज, पाउज, रेस्ट, डिसकंटिन्यू। फिर वेनम। वेनम का सिनोनिम है पॉइजन, रिसेंटमेंट, मेनेवोलेंस, रैंकूर। फिर वेनम का एंटोनिम है एंटीडोट, रेमेडी, बेनेवोलेंट, सिंपैथेटिक। फिर आपका नेक्स्ट वर्ड है वेनरेबल। वेनरेबल का सिनोनिम है एस्टीम्ड, ऑनर्ड, रेस्पेक्टेबल, वर्दी। वेनरेबल का एंटोनिम है अनवर्दी, इमेच्योर, डिग्रेड, डिजनरेट। फिर वैनिटी। वैनिटी का सिनोनिम है कंसीट, प्रिटेंशन, इमोडेस्टी, प्राइड। फिर वैनिटी का एंटोनिम है modesty, humility, meek, bashful. Next word है आपका वेलर। तो वेलर का सिनोनिम है bravery, prowess, heroism, chivalry. Valour का एंटोनिम है फियर, कावर्डाइस, अनमैनलीनेस, पॉल्ट्रोनरी। फिर वैलिड। वैलिड का सिनोनिम है sound, authentic, genuine, reliable. Valid का एंटोनिम है fallacious, deceptive, dubious, uncertain. Next word है आपका वैलिएंट। तो वैलिएंट का क्या है सिनोनिम, तो brave, gallant, courageous, chivalrous. Valiant का एंटोनिम है फियरफुल, अफ्रेड, कावर्ड, डास्टार्डली। फिर है वैग्रेंट। वैग्रेंट का सिनोनिम है idle, roaming, wanderer, roving. Vagrant का एंटोनिम है स्टीडी, सेटल्ड, स्टेशनरी, स्टेबल। तो चलिए आज का क्लास यहीं रैप अप करते हैं।